नमस्ते, उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। देखिए, अभी जो है बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा एक जो है बहुत ही अच्छी भर्ती निकाली गई है। हालांकि ये भर्ती जो है सभी के लिए नहीं है, लेकिन जिनके लिए है अगर वो फॉर्म को भरेंगे तो उनको कहीं ना कहीं एक एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलने वाला है। तो इस वीडियो में जो है सभी जानकारी को हमने कवर करने की कोशिश किया हुआ है कि भर्ती जो है कौन-कौन से पदों पर निकाली गई है। इस भर्ती के लिए आप ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों माध्यम से आवेदन कर सकते हैं और किस तरह से आपको भर्ती कराई जाएगी और कितना आपको सैलरी मिलेगा, इससे जुड़ी जो है सभी जानकारी हमने इस वीडियो में कवर किया हुआ है। तो प्लीज़ वीडियो शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखेंगे और वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करेंगे। देखिए, सबसे पहले देख सकते हैं कि मेरे पास जो है एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जो कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा इसको जारी किया गया है। सबसे पहले हम भर्ती के रिगार्डिंग बात कर ले तो बापू परीक्षा परिसर के लिए जो है भर्ती आपका निकाला गया है जो कि पटना में है, ठीक है। इसमें हम बात करें तो तीन अलग अलग प्रकार के पदों पे, जैसे कि सहायक केंद्राधीक्षक के पदों पे भर्ती निकाली गई है, वीक्षक के पदों पे भर्ती निकाली गई है और पदचर के पदों पे यहाँ पे सहायक के पदों पे भर्ती निकाली गई है। इसमें तीन नहीं बल्कि चार पदों पे जो है भर्ती यहाँ पे निकाली गई है और ये जो है मानदेय के आधार पे आपका भर्ती कराई जाएगी, यानी जिस दिन आप काम करेंगे उस दिन ही आपको पैसे मिलेंगे, जिस दिन आपका काम नहीं लिया जाएगा उस दिन आपको पैसे नहीं मिलेंगे। और इसमें जो है पैनल बनाकर जो है आपका भर्ती कराई जाएगी, तीन बातों को ध्यान रखेंगे। नीचे आएंगे तो इन्होंने सभी जानकारी यहाँ पे दिया हुआ है कि आपका जो है मानदेय के आधार पर परीक्षा में कार्य करने हेतु ड्यूटी के लिए जाने पर विचार किया जा सकेगा, यानी कि जो भी पैनल तैयार किया जाएगा ताकि जून माह के बाद होने वाली जो भी परीक्षा है ना उसमें आवश्यकता अनुसार आपसे जो है काम कराया जा सके। पहले पद की हम बात करें तो सहायक केंद्राधीक्षक का जो है पोस्ट रखा गया है। इसमें दो क्वालिफिकेशन मांगा गया है, किसी एक क्वालिफिकेशन को आप फुलफिल करके यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। देखिए, जो भी रिटायर सरकारी विद्यालय एवं महाविद्यालय के प्रधानाध्यापक हैं या फिर प्राचार्य हैं वो यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। तो साफ साफ समझ लीजिए कि नए कैंडिडेट जो यहाँ पे आवेदन नहीं करेंगे, जो रिटायर सरकारी विद्यालय के प्रधानाध्यापक या फिर प्राचार्य हैं वही जो आवेदन करेंगे। अथवा में बोला गया है कि आप गैर सरकारी शिक्षण में भी काम करते हैं, जैसे कि मान लीजिए वो सरकारी नहीं है, गैर सरकारी है और उसमें आप कार्यरत स्नातक, परास्नातक, बीटेक, एमटेक डिग्रीधारी हैं तो भी आप यहाँ पे फॉर्म को भर सकते हैं। तो दो आपके पास ऑप्शन है, ध्यान रखिएगा। अगर आप रिटायर मान लीजिए प्रधानाध्यापक प्राचार्य हैं तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। अगर आपके पास ये नहीं है तो गैर सरकारी शिक्षण संस्थान में आप पढ़ाते हैं और स्नातक, परास्नातक, बीटेक, एमटेक डिग्रीधारी हैं तो भी आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। इसमें हम मानदेय की बात करें तो पंद्रह सौ रुपये जो है प्रति पाली आपको देखने को मिलेगा और एकदम जो है तीन घंटे ही आपको काम करवाए जाएंगे। तो प्रति पाली आपको पंद्रह सौ रुपये दिया जाएगा, जब आपसे काम लिया जाएगा उस समय पैसे आपको मिलेंगे। यहाँ पे वीक्षक के पदों पे भर्ती निकाली गई है। इसमें भी रिटायर जो सरकारी विद्यालय महाविद्यालय के शिक्षक हैं वो फॉर्म भर सकते हैं या फिर गैर सरकारी शिक्षण संस्थान के जो भी कार्यरत कोई स्नातक या फिर परास्नातक डिग्रीधारी है वो भी यहाँ पे फॉर्म को भर सकता है। साढ़े सात सौ रुपये जो है प्रति पाली आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। बाकी इसमें अथवा अथवा करके दिया गया है तो उसको आप चेकआउट जरूर कर लेना। सहायक के पदों पे हम बात करें तो अगर आप सरकारी विद्यालय एवं महाविद्यालय के सहायक लेखपाल, लिपिक, प्रधान लिपिक से रिटायर हो चुके हैं तो आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। या फिर गैर सरकारी शिक्षा संस्थान, अन्य गैर सरकारी संस्थान में कार्य सहायक लेखपाल, लिपिक, प्रधान लिपिक अथवा समकक्षी आप कोई मान लीजिए कार्यरत लोग हैं तो भी आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। इसमें आपको साढ़े तीन सौ रुपये जो है प्रति पाली पैसे मिलेंगे। बाकी हम पदचर की बात करें तो जो भी सरकारी विद्यालय एवं महाविद्यालय के पदतर हैं जो सॉरी पदचर हैं जो कि रिटायर हो चुके हैं वो यहाँ पे फॉर्म भर सकते हैं। और आप चाहें तो प्राइवेट से भी हैं तो भी आप यहाँ पे फॉर्म को भर सकते हैं। यानी कि कुल मिला जुल कर बात यह है कि जो रिटायर हो चुके हैं उनके लिए पोस्ट है। आप नए फ्रेश कैंडिडेट है तो आप यहाँ पे आवेदन नहीं कर सकते हैं। इनको जो है दो सौ सत्तर रुपया प्रति पाली यहाँ पे देखने को मिलेगा। बाकी यहाँ पे प्रत्येक परीक्षा जैसे कि दो ढाई तीन घंटे की दो पालियों में कार्य आवंटित किया जा सकता है। यानी कि जो भी परीक्षा होंगे ना उसमें आपको दो घंटे, ढाई घंटे, तीन घंटे की दो पाली में कार्य करना होगा। बाकी इनका आवेदन करना चाहते हैं तो बड़ी आसानी से आप यहाँ पे ऑफलाइन भी आवेदन कर सकते हैं, क्योंकि ऑफलाइन यहाँ पे फॉर्म दिया गया है जिसमें आप कौन से पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, नेम क्या है, फादर का name, date of birth, gender, अपना mobile number, email ID, photo यहाँ पे लगाएंगे। जो भी आपका परमानेंट एड्रेस है, करस्पोंडेंस एड्रेस है वो भरेंगे, हाईएस्ट एकेडमिक क्वालिफिकेशन भरेंगे और बाकी यहाँ पे अपना टोटल एक्सपीरियंस भी बताएंगे। और साथ ही साथ अगर आपने किसी प्रकार की एग्जामिनेशन से डिबार्डेड किए गए हैं तो बता सकते हैं, नहीं तो नो करेंगे। और कोई डिटेल्स देना चाहते हैं तो यहाँ पे दे सकते हैं। सिग्नेचर करेंगे और इसको आपको भेजना होगा कहाँ, तो आप इनको जो है मेल कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे देखिए मेल आईडी दिया गया है। ठीक है, इस मेल पे आपको भेजना होगा जो कि तीस चार दो हज़ार चौबीस से लेकर पंद्रह पाँच दो हज़ार चौबीस के बीच में, यानी कि पाँच बजे तक आप इस एप्लीकेशन फॉर्म को मेल कर सकते हैं। ठीक है, पंद्रह पाँच दो हज़ार चौबीस तक। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि अगर आपको ऑनलाइन आवेदन करना है तो आप ऑनलाइन आवेदन कैसे करेंगे। देखिए, ऑनलाइन आवेदन करने के लिए ये जो है पोर्टल तैयार किया गया है जिसका लिंक हमने नीचे दिया हुआ है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करेंगे तो वहाँ पे लिंक आपको देखने को मिल जाएगा। तो उस पर क्लिक करेंगे तो आप जो है इनके ऑफिशियल पोर्टल पे आ जाएंगे। यहाँ पे आने के बाद अप्लाई फॉर बापू परीक्षा परिसर का जो है एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है एप्लीकेशन फॉर्म भरने का जो फॉर्म है यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, जहाँ पे सबसे पहले पोस्ट, जो भी पोस्ट के लिए आप एलिजिबल हैं, जैसे कि मान लीजिए सहायक हो गया, सहायक केंद्र अधीक्षक हो गया, वीक्षक पदचर हो गया, तो जिसके लिए भी आप आवेदन करना चाहते हैं, पदचर का मतलब प्यून होता है, चपरासी आप बोल सकते हैं। ठीक है, तो सिलेक्शन कर सकते हैं। उसके बाद फुल नेम, फादर का नेम, यहाँ पे अपना जेंडर बताना है कि मेल है कि फीमेल है, डेट ऑफ बर्थ अपनी बतानी है, मोबाइल नंबर, अल्टरनेटिव कोई मोबाइल नंबर है तो दे सकते हैं, फिर यहाँ पे व्हाट्सअप नंबर है तो दे सकते हैं, नहीं देना चाहते हैं तो छोड़ भी सकते हैं। यहाँ पे मेल आईडी देंगे, अपना पूरा एड्रेस यहाँ पे टाइप करेंगे और जो भी आपका हाईएस्ट एकेडमिक क्वालिफिकेशन है उसकी जानकारी आप बताएंगे कि आपने क्वालिफिकेशन में या फिर डिग्री में क्या कर रखा हुआ है, उसकी पूरी जानकारी यहाँ पे आपको लिखना होगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अगर आप रिटायर हैं तो ही आप यहाँ पे काम, देखिए वर्किंग और रिटायर दो ही अब मिलेगा। जैसे कि मान लीजिए आप गैर संस्थान में कहीं भी वर्किंग कार्यरत हैं, काम करते हैं तो आप बता सकते हैं। अगर आप रिटायर हो चुके हैं तो भी फॉर्म को भर सकते हैं। तो दो ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है, तो ध्यान रखिएगा। उसके बाद यहाँ पे फिर इसमें आपको बताना होगा कि आपको पेंशन मिलता है, अगर आपको मिलता है तो यस करेंगे, नहीं मिलता है तो नो करेंगे। उसके बाद अपना आधार नंबर यहाँ पे फिलअप करेंगे। फिर नीचे आएंगे तो जो भी आपका प्रोफेशनल एक्सपीरियंस है, वर्क एक्सपीरियंस है, वो आपको बतानी होगी कि इंस्टीट्यूट का नेम क्या है, ठीक है। यहाँ पे बताना होगा कि आपका जो है इंस्टीट्यूट जैसे कि एग्जाम बोर्ड है, स्कूल है, कॉलेज, यूनिवर्सिटी है, प्राइवेट है, जो भी है उसकी बताएं, उसको बताएंगे। फिर अपना जो भी पोजीशन हेड है वो बताएंगे, किस प्रकार का जो है एम्प्लॉयमेंट आप कर रहे हैं, कब से लेकर कब तक कर रहे हैं, तो ये सारी जानकारी यहाँ पे आपको बतानी होगी, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे कभी आप डिवाइडेड किए गए हैं एग्जामिनेशन से तो बता सकते हैं, अन्यथा नो करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि कभी आप जो अवार्ड आपको मिला हुआ है, ठीक है, major penalty in government service, तो आप यहाँ पे बता सकते हैं, अन्यथा नो करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि किसी प्रकार की जो convicted by any court of law India, तो आप यहाँ पे यस करेंगे, अन्यथा नो करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको फ़ोटो अपना अपलोड करना होगा जो कि 50 के बीच से लेकर 1 एम बी के बीच में होनी चाहिए। चूज फाइल के बटन पर क्लिक करके फ़ोटो को अपलोड करेंगे। उसके बाद यहाँ पे सिग्नेचर आपको अपलोड करनी है, ठीक है। सिग्नेचर का भी साइज 20 के बीच से लेकर पाँच सौ एम बी में, पचास एम बी में रहना चाहिए। हाईली यहाँ पे दिया है, हो सकता है कि पचास के भी लिखा जाना चाहिए, लेकिन पाँच सौ एम बी लिखा गया है, तो ध्यान रखिएगा। तो सिग्नेचर यहाँ पे अपलोड करना है, फिर आपको डिक्लेरेशन देना है और यहाँ पे फॉर्म को सबमिट कर देना है। तो इस तरह से जो है फॉर्म को आपको भरना है। ये सभी के लिए जो है भर्ती नहीं है, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया। अगर आप रिटायर या फिर वर्किंग क्षेत्र में काम करते हैं और जो भी परीक्षा होने वाली है बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा, उसमें आप काम करना चाहते हैं और पर डे के हिसाब से अपना पेमेंट लेना चाहते हैं, तो आपके लिए कहीं ना कहीं एक्स्ट्रा बेनिफिट रहेगा, तो आप यहाँ पे फॉर्म को भर सकते हैं। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिएगा और आपके मन में कोई भी सवाल होगा इस वीडियो से रिलेटेड तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। जहाँ तक हमारी नॉलेज होगी आपको बताने की कोशिश की जाएगी। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।